वेलकम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो आयरन होता है ना सिरोन का, आप जो देख रहे हो सिरोन एडजस्टेबल, जिसको हम यहाँ से टेम्परेचर को एडजस्ट कर सकते हैं, इसके अंदर क्या होता है, एक सर्किट होता है डला हुआ पूरा, और एक होता है इस टाइप का एलिमेंट। तो फ्रेंड्स, ये जो है ना ज़्यादा पुराना आयरन नहीं है, थोड़ा बहुत ही चला होगा, ये अच्छे से काला भी नहीं हुआ। इसका जो एलिमेंट है बिट चेंज करते टाइम टूट गया, ठीक है। आप जब भी इसकी बिट चेंज करो तो आपको इस बात को ध्यान में रखना होता है कि इसको सिर्फ आगे से खोलते हैं और इसका एलिमेंट थोड़ा सा आगे की साइड भी निकला होता है। जब हम इसमें डालेंगे ना यहाँ पे, तो इसका एलिमेंट इस टाइप से होगा। तो ऐसे करके उन्होंने खोला तो मुड़ते टाइम जो है बिल्कुल ब्रांड न्यू आयरन था, ये टूट चुका है। तो इसका जो मैं एलिमेंट लेके आ चुका हूँ और ऐसे मेरे पास बहुत लोगों के मैसेज आते हैं कि इसका जो एलिमेंट होता है वो लेके आइए। तो फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने इसको ओपन कर दिया है, ये जो इसकी नॉब थी वो निकाल दी मैंने, और मैं इसे यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने इसको ओपन कर लिया, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि इसके अंदर से एक सर्किट निकला हुआ है। यहाँ पे मैं सर्किट बता दूँ, ये वही सर्किट होता है जो फ़ैन रेगुलेटर का होता है। यहाँ पे एक असेंबली टाइप बी टी एक सौ छत्तीस ट्रैक, इसको ट्रैक बोलते हैं, ये ट्रांजिस्टर नहीं होता है, ट्रांजिस्टर से थोड़ा अलग होता है। ट्रैक लगा हुआ है और यहाँ पे एक प्रीसेट लगा हुआ है। अगर आपके पास ये सभी चीज़ हो ना तो आप इस टाइप के भी Solder Iron को जो है एक एडजस्टेबल बना सकते हो। उसका सर्किट मैं आपको बना के दिखाऊंगा आगे फ्यूचर में कभी, ठीक। बहुत छोटा सा इसमें सर्किट है जिसमें ज़्यादातर कंपोनेंट असेंबली टाइप दे दिए गए हैं। यहाँ पे कुछ डायोड वगैरह और आप देख सकते हो रेजिस्टेंस वगैरह लगी हुई है। इसका काम वही काम है जो फ़ैन रेगुलेटर का होता है, सेम वही है, एकदम सेम उसी पावर का। यहाँ पे फ़ैन रेगुलेटर में या तो बी टी एक सौ चौंतीस लगी होती है या एक सौ छत्तीस, आप यहाँ पे एक सौ चौंतीस या एक सौ छत्तीस लगा सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स, जो इसका सर्किट है ना वो एकदम ओके है, सर्किट में कोई प्रॉब्लम नहीं आई, प्रॉब्लम थी एलिमेंट की। तो यहाँ पे इसका जो एलिमेंट होता है वो इस टाइप का होता है जो आप देख रहे हो मेरे हाथ में, ये होता है सिक्सटी वॉट का एलिमेंट। और यहाँ पे आपको पिन जो दिख रहे हैं, ये दो पिन, यहाँ पे हमें इसको सेट करना है। तो मैं इसको सेट कर लेता हूँ। सेट करते टाइम आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इसको बिल्कुल ऊपर तक, यहाँ तक लेके आना है। ऐसे छोड़ दोगे तो फिर ये मुड़ेगा उसमें, ठीक है, तो ये लूज रह जाएगा। हमेशा इसको जो है यहाँ तक फंसाएं ऊपर तक, तो आपको यहाँ पे लगा लेना है। तो मैं यहाँ पे इसको फिट करूँगा दूसरे Solder Iron से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं इसको इस टाइप से लगा लेता हूँ, एक वायर इधर से डालूंगा और एक वायर इधर से डाल देता हूँ इसमें। तो इसको थोड़ा सा आपको केयरफुली लगाना है क्योंकि इसमें ये जो एलिमेंट होता है ना, ये काफ़ी ज़्यादा नाजुक होता है, हमेशा डर बना रहता है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने इसको निकाल लिया है एलिमेंट को, आप देख सकते हो दोनों पॉइंट से मैंने इसको निकाल लिया है। और यहाँ पे जो मैं अब इसकी सोल्डरिंग कर दूंगा और बचे हुए एक्स्ट्रा वायर को मैं कट कर दूंगा। यहाँ पे इनका कोई काम नहीं है, तो इधर से कर लेता हूँ और इधर से भी कर लेता हूँ क्योंकि ये डबल साइड पीसीबी है, तो दोनों साइड अगर सोल्डरिंग हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे दोनों साइड सोल्डरिंग हो चुकी है और इसके ये जो दोनों एक्स्ट्रा पॉइंट है इनको मैं कट कर लूँगा।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने इसको यहाँ पे बिल्कुल आ, सटा दिया है। थोड़ा सा वायर मेरे से लंबा गड़ गया था तो मैंने इसको इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ पे जो सेट कर दिया है। अब इसमें कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सारा काम हो चुका है हमारा। इसमें इसी टाइप से जो एलिमेंट चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे मैं इसकी जो पीसीबी है इसे डाल लेता हूँ। यहाँ तक ये आ चुकी है पीसीबी। उसके बाद ये जो कैप है इसको कस देना है। यहाँ पे कैप भी लग चुका है इसका, और कैप को मैं फुल टाइट कर देता हूँ। कैप टाइट होने के बाद इस पर बिट रखनी है हमें अपनी, बिट रख दी और इस टाइप से इसे कस देना है। बस आपका काम जो है कंप्लीट हो चुका है। अब करेंगे हम इसकी टेस्टिंग। यहाँ पे जो इसकी नॉब है मैं इसको फंसा लेता हूँ। ये इसकी नॉब लग चुकी है। थोड़ी सी यहाँ पे ये नॉब ख़राब हो गई है तो इस वजह से ये उठा उठा सा लग रहा है। तो मैं इसे यहाँ अब फ्रेंड्स मैं इसको प्लग इन कर देता हूँ 220 वोल्ट, और यहाँ पे एक लाइट भी जल रही है। मैं थोड़ी सी सेटअप की लाइट कम करके दिखाता हूँ आपको, शायद आपको दिख जाए तब। यहाँ पे जो आप ये रेड देख रहे हो ये इसी आयरन की लाइट है, और यहाँ पे ये थोड़ा थोड़ा हीट होना स्टार्ट हो गया है। इसकी हीटिंग जो आने लग गई एलिमेंट की। और मैं इससे जो आपको दिखा रहा हूँ यहाँ से थोड़ा थोड़ा स्मोक भी आ रहा है, क्योंकि ये ज़्यादा चला नहीं था, बहुत कम ही चला था, तो इस वजह से इसमें से स्मोक आ रहा है थोड़ा थोड़ा। वेट करते हैं कुछ टाइम के लिए, और फिर यहाँ पे जो है तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एक बोर्ड ले लिया है और अब मैं इस पर आपको सोल्डिंग करके दिखाता हूँ। यहाँ पे ये देखिए, सबसे पहले मैंने ये वायर हटा दिया, यहाँ पे और भी वायर हटा के दिखाऊंगा। तो ये डिसोल्डिंग हो गई। अब यहाँ पे मैं कोई इसमें से कैपेसिटर वगैरह निकाल के दिखाता हूँ आपको। बहुत ईजीली ये बहुत तेज़ी से गर्म होता है फ्रेंड्स, बहुत कम टाइम में काफ़ी ज़्यादा ये गर्म हो जाता है। तो मेरे को यहाँ पे थोड़ा सा इसको चलाने में दिक्कत हो रही है पीसीबी। ये देखिए एकदम परफेक्ट तरीके से इसने कैपेसिटर निकाल दिया। कोई भी अगर आपको वायर वगैरह सोल्ड करना है तो आप बहुत ईजीली इससे जो है सोल्ड कर सकते हो। काफ़ी स्मूथ चलता है, बिल्कुल मक्खन की तरह, क्योंकि ये सिरोन का आयरन है और सिरोन एक ब्रांडेड कंपनी है। तो आप देख सकते हो प्रॉपर तरीके से जो है ये सोल्डिंग कर रहा है। और जो इसका हीटिंग टाइम है ना वो थर्टी टू फोर्टी सेकेंड है, और कम टाइम में ओनली ट्वेंटी टू फोर्टी मान लो, वो आपकी डिपेंड करता है वोल्टेज के ऊपर। काफ़ी ज़्यादा हाई ब्राइटनेस के साथ ही ये गर्म हो रहा है। मैंने इससे काफ़ी कैपेसिटर वगैरह पीएफ वगैरह आपको निकाल के दिखाया, ये देख सकते हो बहुत तेज़ी से ये काम कर रहा है। तो अगर आप इससे रिलेटेड कोई भी आइटम लेना चाहो, चाहे वो इसका एलिमेंट हो, इसकी बिट हो, बिट भी हमारे पास अवेलेबल है हमारे मार्ट पे, तो वो आपको काफ़ी चीप प्राइस में जो है मिल जाएंगी हमारे स्टोर पे। वहाँ पे आप जाके देख सकते हो। जो आप ये साइड में देख रहे हो ना स्टोर सर्वमार्ट डॉट इन, ये हमारा ही स्टोर है। यहाँ पे आपको आयरन से रिलेटेड सोल्डिंग वायर, टूल्स, इस टाइप के एलिमेंट जो मैंने अभी आपको इसमें डाल के दिखाया, इस टाइप के एलिमेंट काफ़ी चीप प्राइस में उस स्टोर पे मिल जाएंगे, सर्वमार्ट डॉट इन स्टोर पे। साथ ही वहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉनिक्स का सारा सामान काफ़ी चीप प्राइस में मिल जाएगा। तो एक बार जाके स्टोर ज़रूर विजिट करना। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना और चैनल में नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।